नमस्कार, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Pariksha World के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों UPSSSC PET 2021 के लिए Current Affairs की हम जो सीरीज स्टार्ट किए हुए हैं टेस्ट सीरीज, उसका जो पार्ट टू है उसको आज हम कंप्लीट करेंगे। पार्ट वन को हमने ऑलरेडी कंप्लीट कर दिया था तथा आज हमारा पार्ट टू है। पार्ट टू में हम अगेन पचास मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs के प्रश्नों को डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है जो कि काफ़ी ज़्यादा ही सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न है। प्रश्न में पूछा जा रहा है आपसे कि जनवरी 2021 में देश का पहला फायर पार्क किस राज्य में बनाया गया? सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो देश का पहला जो फायर पार्क है यह किस राज्य में बनाया गया है? तो आप ध्यान दीजिएगा उड़ीसा, यानी कि ऑप्शन जो आपका डी है बिल्कुल सही है। हमारे देश का जो पहला फायर पार्क है यह बनाया गया है उड़ीसा में। तो ऑप्शन जो आपका है डी बिल्कुल ही सही है, तो उड़ीसा ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है किस संस्था ने देश का पहला नैनो यूरिया लिक्विड लॉन्च किया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो इस संस्था का नाम है इफ्को। इफ्को के द्वारा जो है देश का पहला नैनो यूरिया लिक्विड लॉन्च किया गया। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा इफ्को। इफ्को का पूरा नाम क्या होता है? इंडियन फार्मर फर्टिलाइजर कोऑपरेटिव। क्या होता है? Indian farmer fertiliser cooperative IFFCO का पूरा नाम होता है, जिसके द्वारा देश का पहला नैनो यूरिया लिक्विड लॉन्च किया गया। तो ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है कि संस्था की दुनिया, आपको बताना है कि किस संस्था के द्वारा जो है दुनिया की सबसे लंबी अंडर सी केबल परियोजना जो है विकसित की जा रही है, आपको बताना उस संस्था के द्वारा। तो यह संस्था आपको मिलेगी गूगल। गूगल के द्वारा जो, जो है दुनिया की सबसे लंबी अंडर सी केबल योजना को निर्मित करने का जो प्रस्ताव है वो पारित किया गया है। तो राइट आंसर आपको आपका हो जाएगा ऑप्शन बी गूगल के द्वारा। तो आप इसे ध्यान दीजिए। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? गूगल, यानी कि जो गूगल है गूगल के द्वारा दुनिया की सबसे लंबी अंडर सी केबल परियोज-, केबल परियोजना का निर्माण किया जाने वाला है। तो ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही। अगला है by many a happy accident recollection of a life यह पुस्तक के लेखक आपको बताना है। तो by many a happy accident इस पुस्तक के लेखक हैं हमारे जो पूर्व के उपराष्ट्रपति रह चुके हैं मोहम्मद हामिद अंसारी, यानी कि ऑप्शन जो आपका है और डी बिल्कुल सही है, मोहम्मद हामिद अंसारी के द्वारा जो है इस पुस्तक को लिखा गया है by many a happy accident. अगला प्रश्न आपका है जनवरी 2021 में किस देश ने पेरिस जलवायु समझौते में पुनः शामिल होने का फैसला किया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो आपको पता होगा और जो अमेरिका था, डोनाल्ड ट्रंप जब इस इसके राष्ट्रपति थे तो उस समय जो अमेरिका था वह पेरिस क्लाइमेट चेंज पेरिस जो क्लाइमेट समझौता था उससे बाहर हो गया था, लेकिन दोबारा जब नए राष्ट्रपति बनाए गए हैं जो बाइडन अमेरिका के, तो इन्होंने जो है दोबारा से इस पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट में शामिल होने का इन्होंने फैसला कर लिया। तो राइट आंसर आपको हो जाएगा जो है अमेरिका, यानी कि अमेरिका जो है दोबारा से पुनः पेरिस जलवायु समझौते में शामिल होगा। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है, किस समाचार पत्र को champion publisher of the year 2020 का खिताब दिया गया है? तो यह समाचार पत्र कौन सा है? द हिंदू ग्रुप, यानी कि ऑप्शन जो आपका सी है बिल्कुल सही हो जाएगा। द हिंदू ग्रुप जो समाचार पत्र है इसको champion publisher of the year 2020 का खिताब दिया गया। तो ऑप्शन जो आपका सी है बिल्कुल सही है। इसके बाद अगला प्रश्न है, किस बैंक ने कवच व्यक्तिगत ऋण योजना शुरू की है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो कवच व्यक्तिगत ऋण जो योजना है किस बैंक के द्वारा शुरू की गई है? तो आप ध्यान दीजिएगा, यह जो योजना है शुरू किया गया है किसके द्वारा? तो एस बी आई के द्वारा, यानी कि ऑप्शन जो आपका है सी बिल्कुल सही है, S B I, S B I यानी कि ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद यानी कि आई सी एम आर के द्वारा घर पर कोविड नाइन्टीन की जांच के लिए किस रैपिड एंटीजन टेस्ट किट को मंजूरी दे दी गई थी, आपको बताना है। तो आई सी एम आर के द्वारा घर पर कोविड नाइन्टीन जांच करने के लिए जो है कोविसेल्फ नामक जो है रैपिड एंटीजन टेस्ट किट को मंजूरी दे दी गई थी। तो राइट आंसर आपका जाएगा ऑप्शन डी कोविसेल्फ। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। अगला प्रश्न है, किस मंत्रालय ने नौ देशों के भारतीय दूतावासों में वन स्टॉप सेंटर खोलने की घोषणा की है? Very very important. तो नौ देशों के भारतीय दूतावासों में वन स्टॉप सेंटर खोलने की घोषणा की है हाल ही में स्वास्थ्य एवं परिवार कल नहीं, सॉरी, यहाँ पे महिला एवं बाल बाल विकास मंत्रालय हो जाएगा ऑप्शन डी। तो महिला एवं बाल विकास मंत्रालय जो है नौ देशों के भारतीय दूतावासों में वन स्टॉप सेंटर खोलने का जो है डिसीजन लिया है इस मंत्रालय ने। इस मंत्रालय का नाम है महिला एवं बाल विकास मंत्रालय ने कि ऑप्शन डी। अगला प्रश्न आपका है, किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश के द्वारा महिला शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए सुपर 75 छात्रवृत्ति योजना शुरू की गई है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो सुपर 75 छात्रवृत्ति योजना जो है इसकी शुरुआत की गई है जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी के द्वारा, यानी कि ऑप्शन जो आपका सी है बिल्कुल सही है, जम्मू और कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश के द्वारा जो है महिला शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए सुपर 75 छात्रवृत्ति योजना शुरू की गई। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, विश्व वायु गुणवत्ता रिपोर्ट 2020 के अनुसार दुनिया का सबसे प्रदूषित राजधानी कौन सी है, आपको बताना है। तो दुनिया की सबसे प्रदूषित राजधानी है नई दिल्ली, यानी कि ऑप्शन जो आपका है डी बिल्कुल सही है। हाल ही में जो विश्व वायु गुणवत्ता रिपोर्ट 2020 प्रकाशित की गई थी उसके अनुसार दुनिया की सबसे प्रदूषित राजधानी है नई दिल्ली, यानी कि ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है, लाइट हाउस परियोजना का संबंध किससे है?
तो लाइट हाउस परियोजना आपकी संबंधित है पर्यावरण अनुकूल मजबूत घर प्रदान करने से, यानी कि ऑप्शन जो आपका है सी बिल्कुल सही है, पर्यावरण अनुकूल मजबूत घर प्रदान करने से संबंधित है आपकी लाइट हाउस परियोजना, यानी कि ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न आपका है, नई दिल्ली में आयोजित विश्व पुस्तक मेले के उनतीसवें संस्करण का थीम आपको बताना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो जो उनतीसवां, उनतीसवां जो संस्करण हाल ही में आयोजित किया गया था विश्व पुस्तक मेले का नई दिल्ली में, इसका थीम रखा गया था आपका राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020, यानी कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 इसकी थीम रखी गई थी विश्व पुस्तक मेले के उनतीसवें संस्करण की, यानी कि ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है, किस राज्य ने मनरेगा के तहत कार्य दिवस की संख्या को 100 से बढ़ाकर 150 कर दिया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो यह राज्य आपको मिलेगा उत्तराखंड, यानी कि जो उत्तराखंड राज्य है उसके द्वारा मनरेगा के तहत कार्य दिवस जो 100 होते थे उनको बढ़ाकर अब 150 कर दिया, यानी कि लोगों को मनरेगा के तहत अब साल में 150 दिन तक काम दिया जाएगा। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, ऑप्शन जो आपका है डी बिल्कुल सही है, उत्तराखंड। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, भारत सरकार ने कोविड नाइन्टीन वैक्सीन के रजिस्ट्रेशन के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो आप ध्यान दीजिएगा, भारत सरकार के द्वारा जो है कोविड नाइन्टीन वैक्सीन के रजिस्ट्रेशन के लिए जो है कौन सा एप्लीकेशन लॉन्च किया गया था, तो यहाँ पे है कोविन, यानी कि ऑप्शन जो आपका डी है बिल्कुल सही है, कोविन, यानी कि ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही है। अगला है, किस बैंक ने महिला उद्यमियों के लिए स्मार्ट अप उन्नति कार्यक्रम शुरू किया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो यह बैंक आपको मिलेगा H D F C bank, यानी कि ऑप्शन जो आपका है डी बिल्कुल सही है। यह बैंक है H D F C bank, जिसके द्वारा महिला उद्यमियों के लिए स्मार्ट अप उन्नति कार्यक्रम की शुरुआत की गई है। तो राइट आंसर आपका आ जाएगा क्या? तो H D F C bank. तो ऑप्शन सी आपका, ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही है, H D F C bank. अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, गोवा में आयोजित इक्यावनवें अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का, फिल्म महोत्सव में जो फोकस देश कौन सा था आपको बताना है। तो इक्यावनवा जो अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का आयोजन किया गया हाल ही में गोवा में, इसमें फोकस कंट्री था, फोकस देश था बांग्लादेश, यानी कि ऑप्शन जो आपका डी है बिल्कुल सही हो जाएगा, बांग्लादेश इसमें फोकस देश था। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। इसके बाद अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, और काजा कलास हाल ही में किस देश की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो काजा कलास जो है ये हाल ही में किस देश की पहली महिला प्रधानमंत्री बने थे? एस्टोनिया की। कहाँ की? तो एस्टोनिया की ये पहली महिला प्रधानमंत्री बनी जिनका नाम है काजा कलास। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। जो काजा कलास है ये एस्टोनिया की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न है, और जर्मन वॉच संस्था के द्वारा जो है जारी वैश्विक जलवायु जोखिम सूचकांक 2000 यहाँ पे 21 के संबंध में दो कथन दिए गए हैं, तो आपको बताना है कि यह जो कथन है इसमें से कौन सा कथन सही है, कौन सा कथन गलत है, आपको बताना है। तो पहला कथन दिया गया है कि वैश्विक जलवायु जोखिम सूचकांक 2021 में और प्रथम स्थान पे मोजाम्बिक है और इस सूचकांक में भारत का सातवां स्थान है। तो आपको चार ऑप्शंस दिए गए हैं, चारों ऑप्शंस में से आपको सही पर टिक करना है। तो इसमें जो है दोनों ही सही दिए गए, यानी कि ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही है। और जो वैश्विक जलवायु जोखिम सूचकांक 2021 हाल ही में जारी किया गया, इसमें पहले नंबर पे है मोजाम्बिक है पहले नंबर पे, तथा इस जलवायु सूचकांक में वैश्विक जलवायु जोखिम सूचकांक में भारत का स्थान है सातवां, यानी कि जलवायु जोखिम सूचकांक में सबसे ज़्यादा जो जलवायु का इम्पैक्ट है वो पड़ेगा मोजाम्बिक पे, तथा भारत इसमें सातवें स्थान पे है। तथा आप याद रखिएगा इस इस सूचकांक को जारी किया था जर्मन वॉच संस्था ने, तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, दोनों ही सही है। अगला है, किस देश ने कोविड महामारी के बचाव हेतु सबसे पहले टीकाकरण क्लिनिक शुरू किया, यानी कि आपको बताना कि वह कौन सा था जिसके द्वारा सबसे बड़ा टीकाकरण क्लिनिक शुरू किया गया है। तो कोविड महामारी से बचाव हेतु जो है सबसे बड़ा जो टीकाकरण क्लिनिक है शुरू किया है न्यूजीलैंड ने, यानी कि ऑप्शन जो आपका है डी बिल्कुल सही है, न्यूजीलैंड, यानी कि ऑप्शन जो आपका डी है बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न आपका है, किस राज्य के द्वारा कोविड नाइन्टीन वॉरियर मेमोरियल स्थापित किया गया? Very very important. तो कोविड नाइन्टीन जो वॉरियर मेमोरियल है इसकी जो स्थापना है कहाँ पे की गई थी? तो आप ध्यान दीजिएगा कोविड नाइन्टीन वॉरियर मेमोरियल की स्थापना उड़ीसा में की गई, यानी कि ऑप्शन आपका जो सी है बिल्कुल सही है, उड़ीसा। अगला प्रश्न है, और प्रधानमंत्री ने कहाँ पर परम, आप याद देखिएगा हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा कहाँ पर महाराजा सुहेल देव का स्मारक मतलब स्मारक की जो आधारशिला है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से की गई। तो महाराजा सुहेल देव की जो आधारशिला मतलब स्मारक की जो आधारशिला है इसकी जो शुरुआत है कहाँ पे की गई थी? तो यहाँ पे आप याद देखिएगा उत्तर प्रदेश के बहराइच में, यानी कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से महाराज सुहेल देव के स्मारक की आधारशिला रखी थी उत्तर प्रदेश के बहराइच शहर में, यानी कि ऑप्शन जो आपका सी है बिल्कुल सही है, उत्तर प्रदेश के बहराइच शहर में। अगला प्रश्न हमारा है, है यहाँ पे दादा साहेब फाल्के पुरस्कार आपको बता यहाँ पे दिया गया है, Dada Saheb Phalke international film festival award 2021 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किसे दिया गया? तो Dada Saheb Phalke international film festival award 2021 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किसे दिया गया? तो अक्षय कुमार, यानी कि ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही है, अक्षय कुमार को। अगला प्रश्न है, किस मुख्यमंत्री को Skoch chief minister of the year पुरस्कार दिया गया? Very very important.
तो Skoch chief minister of the year पुरस्कार किसको दिया गया? तो आप याद रखिएगा आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर को, यानी कि ऑप्शन जो आपका है यहाँ पे आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर कौन थे? तो वाई एस जगनमोहन रेड्डी, यानी कि ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही है। आंध्र प्रदेश के जो चीफ मिनिस्टर हैं वाई एस जगनमोहन रेड्डी, इन्हीं को Skoch chief minister of the year पुरस्कार दिया गया, यानी कि ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही है, वाई एस जगनमोहन रेड्डी। अगला प्रश्न है, इसरो ने किस वर्ष चंद्रयान थ्री प्रक्षेपित करने की घोषणा की है? तो इसरो के द्वारा जो है चंद्रयान थ्री का जो प्रक्षेपण है किस वर्ष किया जाएगा? तो 2022 में यह संभावित है, तो 2022 आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, एनडीजेसी हाल ही में किस कंपनी के सीईओ बनाए गए हैं? Very very important. तो एनडीजेसी हाल ही में अमेजन कंपनी के सीईओ बनाए गए हैं, तो राइट आंसर आपका जाएगा अमेजन, यानी कि ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही है, अमेजन के। अगला प्रश्न आपका है, और 2021 में किस खिलाड़ी को तीसरी बार एलन बॉर्डर मेडल दिया गया? तो 2021 में किस खिलाड़ी को तीसरी बार एलन बॉर्डर मेडल दिया गया? तो इनका नाम है स्टीव स्मिथ, यानी कि ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही है, स्टीव स्मिथ। अगला प्रश्न है, बयासीवें राष्ट्रीय टेबल टेनिस 2021 में महिला एकल का खिताब किस खिलाड़ी ने जीता, आपको बताना है। तो हाल ही में जो बयासीवां राष्ट्रीय टेबल टेनिस चैंपियनशिप का आयोजन किया गया था फरवरी में, इसमें महिला एकल का खिताब जीता मनिका बत्रा ने, यानी कि ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही है, मनिका बत्रा। अगला प्रश्न है आपका, और सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय द्वारा वृद्धजनों की को पोषण उपलब्ध कराने के लिए कौन से अभियान की शुरुआत की गई है? तो वृद्धजनों को पोषण उपलब्ध कराने के लिए जो है किस अभियान की शुरुआत की गई थी? तो आप ध्यान दीजिएगा, जो हमारा सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय है इसने वृद्धजनों को पोषण उपलब्ध कराने के लिए वृद्धजन पोषण मिशन की शुरुआत की, यानी कि ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही है, वृद्धजन पोषण मिशन, यानी कि ऑप्शन आपका सी बिल्कुल सही है, वृद्धजन पोषण मिशन, यहाँ पे ऑप्शन सी होगा वृद्धजन पोषण मिशन। अगला है, अहमदाबाद में बने सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम का नाम किस व्यक्ति के नाम पर रखा गया है? तो अहमदाबाद में जो क्रिकेट स्टेडियम बनाया गया था मोटेरा क्रिकेट स्टेडियम, इसका नाम रखा गया किसके नाम पर? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नाम पर। तो राइट आंसर होगा आपका सी, नरेंद्र मोदी के नाम पर। अगला है, फेमिना मिस इंडिया वर्ल्ड 2020 का खिताब किसे दिया गया? Very very important. तो फेमिना मिस इंडिया वर्ल्ड जो है 2000, यहाँ पे आप बताइएगा, तो यहाँ पे राइट आंसर आपका जाएगा मानसा वाराणसी को, यानी कि ऑप्शन आपका बी बिल्कुल सही है। और फेमिना मिस इंडिया वर्ल्ड 2020 का जो खिताब है दिया गया आपका मानसा वाराणसी को, तो राइट आंसर हो जाएगा मानसा वाराणसी। अगला है, सबसे पुराने पशु जीवाश्म की खोज हाल ही में किस राज्य में की गई? तो हाल ही में मध्य प्रदेश में जो है सबसे प्राचीन पशु जीवाश्म की खोज की गई है, तो राइट आंसर आपका हो जाएगा मध्य प्रदेश, यानी कि ऑप्शन जो आपका डी है बिल्कुल सही है, मध्य प्रदेश। अगला प्रश्न है, डकैत संग्रहालय जो है किस राज्य में बनाया जा रहा है? Very very important.
तो हाल ही में जो एमपी यानी कि मध्य प्रदेश की गवर्नमेंट है, एमपी की जो गवर्नमेंट उसने डकैत संग्रहालय बनाने की घोषणा की है। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा मध्य प्रदेश की गवर्नमेंट। भारत किस देश में सहतूत बांध का निर्माण कर रहा है? तो सहतूत बांध का जो निर्माण है भारत कर रहा है अफगानिस्तान में, यानी कि ऑप्शन जो आपका है सी बिल्कुल सही है। सहतूत बांध को हम लालंदर बांध के नाम से भी जानते हैं, आप ध्यान दीजिएगा, सहतूत बांध को लाल, लालंदर बांध के नाम से भी जाना जाता है। तो इसका जो निर्माण है भारत अफगानिस्तान में कर रहा है। अगला इंपॉर्टेंट है, हाल ही में चीन ने किस देश के साथ अपने आर्थिक समझौते निलंबित कर दिए हैं? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो हाल ही में जो चीन है इसने अपने सभी जो आर्थिक समझौते हैं किस देश के साथ निलंबित कर दिए हैं? तो आप ध्यान दीजिएगा, ऑस्ट्रेलिया के साथ जो है चीन ने अपने सभी आर्थिक समझौते निलंबित कर दिए हैं। तो ऑप्शन आपका जो हो जाएगा क्या हो जाएगा? डी, यानी कि ऑस्ट्रेलिया के साथ। अगला प्रश्न है, और भारत ने अरब सागर में किस देश के साथ नौसैनिक अभ्यास जिसका नाम है पैसेक्स और का आयोजन किया? तो जो नौसैनिक अभ्यास पैसेक्स है इसका जो आयोजन है भारत ने किया इंडोनेशिया के साथ मिलकर, यानी कि ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही है, इंडोनेशिया के साथ मिलकर भारत ने पैसेक्स युद्ध अभ्यास का आयोजन किया। अगला प्रश्न हमारा है यहाँ पे, और किस मंत्रालय के द्वारा सेहत ओपीडी पोर्टल को लॉन्च किया गया? Very very important. तो सेहत ओपीडी जो पोर्टल है इसको किस मंत्रालय के द्वारा लॉन्च किया गया हाल ही में? तो सेहत ओपीडी पोर्टल को लॉन्च किया गया हाल ही में रक्षा मंत्रालय के द्वारा, यानी कि ऑप्शन आपका बी बिल्कुल सही है, रक्षा मंत्रालय। अगला है, कोविशील्ड तथा कोवैक्सीन के बाद भारत ने किस वैक्सीन के आपातकालीन मंजूरी को, मतलब जो है किस वैक्सीन को आपातकालीन मंजूरी दे दी थी आपको बताना है। तो कोविशील्ड और कोवैक्सीन के बाद भारत ने जो है किस वैक्सीन की आपातकालीन जो है आप याद देखिएगा मंजूरी दे दी गई थी। तो आप ध्यान दीजिएगा, इस वैक्सीन का नाम है स्पुतनिक फाइव। क्या नाम है? तो स्पुतनिक फाइव, यानी कि इसके आपातकालीन उपयोग को मंजूरी दे दी गई है किसके द्वारा? तो भारत सरकार के द्वारा। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, यानी कि स्पुतनिक फाइव के आपातकालीन उपयोग की मंजूरी हाल ही में भारत ने दे दी थी। तो आप इसे याद देखिएगा, यह रसिया की वैक्सीन है, क्या कि तो रूस की वैक्सीन है। अगला प्रश्न है, किस राज्य में पोंगल उत्सव का आयोजन किया गया है हाल ही में? तो हाल ही में पोंगल उत्सव का जो आयोजन है कहाँ पर किया गया? तो तमिलनाडु में। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा तमिलनाडु, यानी कि ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, W H O World Health Organization के द्वारा किस उत्तरी अमेरिकी देश को मलेरिया मुक्त हाल ही में घोषित किया गया? तो उत्तरी अमेरिकी देश कौन सा है? तो यह है अल सल्वाडोर, यानी कि ऑप्शन जो आपका है बी बिल्कुल सही है। हाल ही में विश्व स्वास्थ्य संगठन ने अल सल्वाडोर को मलेरिया मुक्त घोषित कर दिया, यानी कि ऑप्शन आपका बी बिल्कुल सही है, अल सल्वाडोर। अगला प्रश्न है, किस देश में फ्रीडम पाइन एप्पल अभियान शुरू किया गया है? मतलब चर्चा में रहा।
तो यह जो फ्रीडम पाइन एप्पल अभियान था यह था ताइवान का, जो कि काफ़ी न्यूज में था। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा ताइवान का यह था अभियान और फ्रीडम पाइन एप्पल, जो कि काफ़ी ज़्यादा न्यूज में था। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट यह प्रश्न है। इसके बाद तेरहवें ब्रिक्स सम्मेलन 2021 की अध्यक्षता कौन देश कर रहा है? काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो, तो जो तेरहवां, तेरहवां ब्रिक्स सम्मेलन 2021 है, इसकी जो अध्यक्षता है वह भारत ने की। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा भारत, यानी कि ऑप्शन जो आपका डी है भारत हो जाएगा। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अगला प्रश्न है आपका, विश्व का सबसे बड़ा फ्लोटिंग सोलर प्लेटफॉर्म जो है किस देश में जो है निर्मित किया जा रहा है? Very very important. तो विश्व का जो सबसे बड़ा सोलर फ्लोटिंग आपका प्लेटफॉर्म है, फ्लोटिंग सोलर प्लेटफॉर्म है, इसका जो निर्माण है यह किया जा रहा है सिंगापुर में। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा सिंगापुर, यानी कि ऑप्शन बी। अगला प्रश्न आपका है, और जापान ने किस देश के सहयोग से पूरे कोयले से, भूरे कोयले से हाइड्रोजन उत्पन्न उत्पादन करने की शुरुआत की है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो भारत जो है, सॉरी जापान जो है ऑस्ट्रेलिया के सहयोग से, आप ध्यान दीजिएगा जो जापान है वो ऑस्ट्रेलिया के सहयोग से भूरे कोयले से हाइड्रोजन उत्पादन जो है शुरू किया है। तो राइट आंसर आपका जाएगा ऑप्शन बी, ऑस्ट्रेलिया के सहयोग से। अगला प्रश्न है, आईपीएल 2021 के सबसे महँगे महँगे खिलाड़ी जो थे क्रिस मॉरिस, ये किस देश के हैं? तो आईपीएल 2021 के सबसे महँगे खिलाड़ी क्रिस मॉरिस जो है साउथ अफ्रीका के, यानी कि दक्षिण अफ्रीका के, यानी कि ऑप्शन आपका जो सी है बिल्कुल सही है, दक्षिण अफ्रीका के ये हैं। इनका क्या नाम है? तो क्रिस मॉरिस। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अगला है, कौन सा देश 2020-21 में भारत का सबसे शीर्ष व्यापारिक मतलब साझेदार देश रहा? तो जो चीन था यह भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक साझेदार देश था, यानी कि ऑप्शन जो आपका ए है बिल्कुल सही, जो चीन है 2020-21 में भारत का सबसे बड़ा व्यापार भागीदार वाला देश रहा। तो ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही है, चीन। अगला प्रश्न आपका है, कौन सा राज्य या केंद्र शासित प्रदेश आपको बताना है जहाँ पे सभी सरकारी विभागों में इलेक्ट्रॉनिक वाहनों का उपयोग किया जाएगा? तो यह वह कौन सा सरकारी मतलब वह कौन सा राज्य या केंद्र शासित प्रदेश है जहाँ के सभी सरकारी विभागों के द्वारा इलेक्ट्रॉनिक्स वाहनों का उपयोग किया जाएगा? तो आप ध्यान दीजिएगा, यह है केंद्र शासित प्रदेश आपका दिल्ली। तो दिल्ली के केंद्र शासित प्रदेश के द्वारा जो है और यहाँ के सभी जो सरकारी विभाग हैं उनके द्वारा इलेक्ट्रिक वाहनों का उपयोग किया जाएगा। तो नई दिल्ली आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, 2020-21 के केंद्रीय बजट में विनिवेश यानी कि डिसइन्वेस्टमेंट के माध्यम से कितने धन एकत्रित करने का लक्ष्य रखा गया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो विनिवेश यानी कि डिसइन्वेस्टमेंट के माध्यम से टोटल कितना धन एकत्रित करने का लक्ष्य रखा गया भारत सरकार का? तो एक लाख पचहत्तर हजार करोड़, यानी कि ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही है, एक लाख पचहत्तर हजार करोड़ रुपए का धन एकत्रित करने का लक्ष्य रखा गया है डिसइन्वेस्टमेंट यानी कि विनिवेश के माध्यम से केंद्र सरकार के द्वारा। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। अगला है, जैस्मिन हैरिसन अटलांटिक महासागर को पार करने वाली विश्व की सबसे कम उम्र की महिला बनी है। तो आपको बताना है कि यह किस देश की है। तो जो जैस्मिन और जैस्मिन हैरिसन है, ये अटलांटिक महासागर को पार करने वाली विश्व की सबसे कम उम्र की महिला बनी है तथा यह ब्रिटेन की रहने वाली, यानी कि ऑप्शन आपका बी बिल्कुल सही है, ब्रिटेन। आज का लास्ट प्रश्न हमारा है, ईरान ने किस देश को, यहाँ पे आपको बताना है कि जो ईरान है उसने किस देश को फर्जाबाद, यहाँ पे फैजाबाद नहीं होगा, यहाँ पे फर्जाबाद होगा, फर्जाबाद, फर्जाबाद बी गैस परियोजना से बाहर कर दिया है। तो ईरान ने हाल ही में फर्जाबाद बी गैस परियोजना से भारत को बाहर कर दिया, यानी कि ऑप्शन आपका सी बिल्कुल सही है, भारत को। तो यहाँ पे Current Affairs का हमारा जो सेकंड नंबर का टेस्ट था उसको हमने यहाँ पे कंप्लीट कर लिया है। यह वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching, thank you.